राजी जैसा थ्रिल, केरला स्टोरी जैसा एक्सट्रीमिस्ट एंगल और सीआईडी जैसा सस्पेंस अगर आपको एक स्टोरी में चाहिए तो ये स्टोरी है आपके लिए। वीडियो को एंड तक देखिए, आपको सारा एक्सपीरियंस मिल जाएगा, I guarantee.
Hello दोस्तों, welcome back to my channel कभी यस कभी नो। तो आज हम देखने वाले हैं FREELANCER। हाँ, आपको क्या पता है, मतलब FREELANCER, FREELANCER जो होते हैं वो कौन होते हैं? जो IT services देते हैं या फिर वीडियो मेकिंग करते हैं और बहुत सारे ऐसे फ्रीलांसर्स I am sure आपको पता होंगे। लेकिन ये वाला जो FREELANCER है ना भाई, ये एक बहुत ही अलग तरीके का FREELANCER है। ये मतलब यार जो लोग इधर उधर फंसे हुए हैं या जिनको मतलब इंटरनेशनल लेवल, लेवल पे, हाँ, not in like, Maharashtra पे या इंडिया में, बहुत सारा इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारी जगहों पे जो भी कांड हो रहे हैं ना, वहाँ पे अगर ऐसे मुस्टंडे जवानों के और ट्रेंड ऑफिसर्स की अगर ज़रूरत है तो वहाँ पे फ्रीलांसिंग करने आ जाते हैं हमारे मोहित रैना का, जिनका नाम है Avinash Kamath। तो भाई सबसे पहले स्टोरी में स्टार्ट यहाँ पे होता है कि ये एक लड़की जो भाग रही है भाई, ऐसे उसके पीछे कुछ आदमी पड़े हुए हैं, ऐसे लग रहा है शायद वो उसको पहचानते हैं या उनसे, उनके चंगुल से वो भाग रही है। तो यहाँ पे एंट्री होती है हमारे हीरो की, आका मतलब जो FREELANCER है जिनका नाम है Avinash Kamath। तो भाई स्टार्टिंग में वो मतलब ऐसे एकदम इंटरनेशनल लेवल पे एक अजीबो गरीब मतलब ऐसे हालत में वो दिखाई देते हैं और वो पूरा स्पाईगिरी करते हैं और एक ढासू प्लान करते हैं। तो ये है उनकी, मतलब ये जो बंदा है ना भाई ब्लू शर्ट में आप देख रहे हो, तो इसको बचाने के लिए <clears throat> नहीं नहीं भाई शायद इसको मारने के लिए कुछ गुंडा वंडा है। तो यहाँ पे भाई यहाँ पे एंट्री होती है हमारे अनुपम खेर जी की। तो ये है हमारे Avinash Kamath की बॉस। तो ये इंडिया में बैठ के भाई उनको बहुत सारे मिशंस देते हैं और ये मिशन में कैसे कहाँ पे क्या जाना है, जो भी हेल्प की ज़रूरत है सारी वो करवाते हैं। यहाँ पे फिर भाई हमारे जो अविनाश है उनकी एक टीम है और टीम में भी भाई सिर्फ इंडिया वाले लोग प्रेजेंट नहीं है, FREELANCER ये अकेले नहीं है ना भाई, इंटरनेशनल लेवल पे बहुत ही ढासू ऐसे काफ़ी सारे फ्रीलांसर्स रहते हैं। तो उनकी एक टीम बन चुकी है, ये पूरी टीम मिला के मतलब पूरे पहले एपिसोड में भाई ये इन सबको वो, आ, एक जगह पे जहाँ पे पकड़ के लेके जा रहे हैं ना, यहाँ पे घुस के भाई इस इन सब के स-, मतलब इतना ज़्यादा टाइट सिक्योरिटी होती है वहाँ पे, लेकिन फ्रीलांसिंग करते हुए यहाँ पे उसके उनको वो पकड़ते हैं। भाई ये जो बंदा है ना ये विलन था, मतलब इस विलन को फ्रीलांसिंग करके वो पकड़ते हैं। तो यहाँ पे स्टोरी लाइन सेट हो जाती है Avinash Kamath की, जो है एक FREELANCER जो एक सर्विस दे रहे हैं, मतलब फुल ट्रेंड ऑफिसर, उनके पास हर एक बंदूक चलाने का ट्रेनिंग है, कैसे क्या मतलब वो पायलट मतलब पायलट भी है भाई, ट्रेन भी चला सकते हैं, कार भी चला सकते हैं, और बंदूकें तो बाय गॉड कौन सी भी बंदूक ले लो, ढासू प्लानिंग करते हैं। उनकी एक अच्छी खासी ट्रेंड एक टीम बन चुकी है और बहुत सारे दोस्त भी FREELANCER उनके बन चुके हैं। यहाँ पे एंट्री होती है उनकी मृणाल, जो उनकी वाइफ है वहाँ यहाँ पे। तो पहले एपिसोड में ऐसे दिखाया है कि मृणाल भाई ऐसे एक हॉस्पिटल में एडमिट हो रहती है। आ, भाई इसका रीज़न तो हम धीरे धीरे पता कर ही लेंगे। तो यहाँ पे ये है Inayat Khan. तो ऐसे हो जाता है ना भाई, इंडिया में, दिल्ली में एक जगह पे Inayat Khan आते हैं और एक अजीबो गरीब तरीके से एक जगह पे एंट्री इलीगल एंट्री मारने की कोशिश करते हैं। वहाँ पे पुलिस के साथ उनकी फाइटिंग हो जाती है और वहाँ पे वो मर जाते हैं, जिसका वीडियो बाय गॉड पूरी इंडिया में वायरल हो जाता है। क्यों Inayat Khan ने इतनी सारी गोलियाँ ली और क्या है इसके पीछे का कारण? तो ये वीडियो वायरल होता होता भाई Avinash Kamath के मोबाइल पे आ जाता है और वो देखते हैं बाय गॉड ये तो उनका फ्रेंड इनायत है। तो स्टोरी कुछ ऐसे मतलब यार वीडियो देख के वो चौंक जाते हैं और बहुत ज़्यादा उनको बुरा लगता है, उनको बहुत ही खास दो बेस्टेस्ट फ्रेंड रहता है इनायत। तो स्टोरी थोड़ी सी चली जाती है फ्लैश बैक में। तो यहाँ पे इनायत और आ, मतलब पुलिस अमिश Avinash Kamath पुलिस रहते थे बहुत दस पंद्रह साल पहले भाई इंडिया में वो पुलिस की नौकरी करते हैं और यहाँ पे उनके फ्रेंड होते हैं, बेस्ट फ्रेंड होते हैं Inayat Khan. तो बहुत सारी फाइटिंग और बहुत सारे मिशन पे वो दोनों एज ए पुलिस जाते हैं। यहाँ पे उनकी पत्नी है मृणाल और ये है हमारी आलिया जो है उनकी मदर। तो भाई मृणाल और Inayat Khan की वाइफ, इन दोनों में भी बहुत अच्छी दोस्ती होती है। तो ये एक फैमिली फ्रेंड बन जाते हैं भाई। इनायत की और अविनाश की जो दोस्ती है ना भाई, उनकी मिसालें दी जाती है कि बाय गॉड दोस्ती हो तो इनके जैसी हो, पूरी फैमिली फ्रेंडशिप हो जाती है और इस बीच में भाई मृणाल हो जाती है प्रेग्नेंट। तो वही स्टोरी ये है, मतलब यार ये है आलिया जो है इनायत की बेटी। तो यहाँ पे वो अविनाश की बहुत ज़्यादा फेवरेट होती है, वो चाचू चाचू कह के उनको पुकारती है। जब भी वो पुकारती है भाई कुछ भी मुश्किल आ जाए वो आलिया को हेल्प करने ज़रूर आ जाते हैं। तो फिर से स्टोरी स्टोरी जाते हैं हम लोग, आ जाते हैं प्रेजेंट टेंस में। तो बात कुछ ऐसी होती है, वो वीडियो देख के, इनायत का वीडियो देख के वो मिलने अपने भाभी से आ जाते हैं और उनसे कहते हैं ऐसा क्या हुआ जिस वजह से इनायत ने इतनी सारी गोलियां खा ली। तो भाई अब भी यहाँ पे स्टोरी शुरू कर देती है भाभी और वो कहती है कि आलिया उनकी जो बेटी है वो बड़ी हो गई है अब, मतलब जो सिंगापुर में वो पढ़ती थी भाई उसके साथ एक बंदा था, एक लड़का था जिससे उसको प्यार हो गया और बहुत ही रईस खानदान से बिलोंग करते थे, तो सब ठीक ठाक चल रहा था, इसलिए हमने उसकी शादी करवा दी। भाई शादी के बाद वो हनीमून के लिए जाने वाली थी, आ, मतलब दुबई जाने वाली थी, तो वो निकल पड़े दोनों और उसके पास एक फ़ोन मैंने दिया था और बातें चल रही थी, आलिया हमें अपडेट्स देती रहती थी, लेकिन एक दिन ऐसा हो गया कि बाय गॉड कुछ कांटेक्ट हो बंद हो गया, आलिया से कुछ कांटेक्ट हो नहीं पा रहा था। बहुत दिन ऐसे चले और फिर यहाँ पे इनायत और भाभी जो है, मतलब यार इनायत और आलिया की मम्मी बहुत ज़्यादा परेशान हो गई कि आलिया को क्या हो गया। तो इनायत बहुत दर बदर मतलब इधर उधर घूमे भाई, उन्होंने बहुत सारी दरवाजे ठकठकाए कि कोई तो मुझे हेल्प कर दो। वो तब तक रिटायर्ड हो चुके होते हैं पुलिस ऑफिसर से और अविनाश उनके लाइफ में अभी नहीं था, मतलब वो कहीं और चला जाता है एज अ FREELANCER. तो ये है आलिया की ससुर और ये सास और उनकी भाभी। तो भाई ऐसी एकदम लैविश लाइफ उनकी चलती रहती है, लेकिन कुछ बात ऐसे हो जाती है कि मतलब यार उनके लाइफ में बहुत ज़्यादा चेंजेस आ जाते हैं और वो पूरी लाइफ उनकी चेंज हो जाती है, वो पूरा बदल जाते हैं और वो एक प्लान बनाते हैं जहाँ पे उनको ना पूरे बदलने के बाद भाई उनका एक फैमिली का मिशन बन जाता है, जहाँ पे वो आईसिस ज्वाइन करने का एक मिशन बन के वही वो मतलब एंट्री मारते हैं सीरिया में। तो कुछ कुछ थोड़ा सा अंदाज़ा अभी आलिया को आ जाता है, तब तक उसको कुछ डिटेल पता नहीं रहती भाई, उसको बस वो उसके सास ससुर को मम्मी पापा समझ के उनको सब फॉलो करती है और उनके उसके पति को वो भगवान समझ के हर जगह पे उसको फॉलो करती है। वो आ जाती है सीरिया में। सीरिया के पास आते वक्त ट्रांजिट में भाई उसको पता चल जाता है, Turkey में जब वो होती है तब उसको पता चलता है कि बाय गॉड इनका कुछ अलग ही प्लान है, ये जो प्लान है ये बहुत ही खतरनाक है और उसमें मुझे शामिल नहीं होना है। तो इस वजह से भाई जो फर्स्ट वाला सीन था ना जहाँ पे वो लड़की भाग रही थी, तो वो है आलिया। तो उनका जो आईसिस ज्वाइन करने का एज ए फैमिली जो चेंज वो देखती है वो सब देख के भाई वो डर जाते हैं और उसको इसमें शामिल नहीं होना होता है, तो वो सब के वो वहाँ से देख के वो भागने की कोशिश करती है। फिर से कहानी चली जाती है फ्लैशबैक में। यहाँ पे Avinash और भाई Inayat में कुछ उनकी एक मिशन में उनका कुछ हो जाता है, गड़बड़ हो जाती है, जिस वजह से उनको उनकी जो नौकरी है एज ए पुलिस वहाँ से उनको सस्पेंड किया जाता है। तो इस वजह से वो थोड़ा सा दुखी हो जाते हैं। ये मतलब यार दुखी होने के बाद वो थोड़ा सा ड्रिंक्स कर ज़्यादा करने लगते हैं और उन पत्नी और मतलब मृणाल और Avinash के बीच में काफ़ी ज़्यादा कहा सुनी होने लगती है। तो यहाँ पे फिर से स्टोरी प्रेजेंट टेंस में जाती है और ये है सीरिया, मतलब Turkey से भाई आलिया की पूरी फैमिली, उसके जो सास ससुर है और उनके जो पति है वो सबको लेके, भैया भाभी सबको लेके वो एंट्री मारते हैं सीरिया में। तो यहाँ का माहौल बहुत ही खतरनाक होता है, हर जगह पर सोल्जर्स तैनात होते हैं और मतलब जो माहौल हर जगह पे कहीं भी रैंडमली बम मारी हो रही है, बम विस्फोट किए जा रहे हैं। लेकिन उनका जो आईसिस ज्वाइन करने का एज ए फैमिली सपना होता है वो पूरा करने के लिए वो सीरिया आ जाते हैं। आलिया को बिल्कुल ये करना नहीं होता है, लेकिन वो उसके लिए कुछ ऑप्शन नहीं छोड़ते। जब वो भागने की कोशिश करते हैं करती है तब उसको वो पकड़ लेते हैं और सीरिया ले आ जाते हैं। तो यहाँ पे एक बहुत ही बड़ी मतलब सोल्जर्स की आर्मी होती है और बहुत ही बड़ी उनकी एक एकेडमी होती है, एक मतलब पूरा टीम चल रहा है और यहाँ पे वो लोग काइंड ऑफ एनरोल कर देते हैं और उनको कुछ मिशंस दिए जाते हैं और कुछ असाइनमेंट्स दिए जाते हैं ताकि उनको पहले साबित करना है कि भाई वो अभी आईसिस ज्वाइन करने के लिए एलिजिबल बन गए। तो एज ए फैमिली वो वहाँ पे एनरोल करती है। आलिया को ये सब देख के बहुत बुरा लगता है, लेकिन उसके पास कुछ ऑप्शन नहीं बचा होता। लेकिन बाय गॉड वो मतलब जब मुंबई से निकलने वाली रहती है तब उसकी मम्मी उसको एक फ़ोन गिफ्ट करती है।
मतलब जैसे तैसे करके छुप छुपा के वो ये फ़ोन यहाँ पे ले आती है। और उसको मतलब इंटरनेशनल कॉलिंग तो भाई मतलब यार वो वैसे भी रिच होती है तो इंटरनेशनल कॉलिंग की वैसे कोई ज़रूरत नहीं, सब ऑन रहता है। अब उसका मिशन बन जाता है ये सब लोग को छोड़ के सीरिया से मैं कैसे भागूं। तो एक दिन रात में छुप छुपा के पति से बच के, सास ससुर से बच के वो उसकी मम्मी को उसका जो फ़ोन होता है ना उससे कांटेक्ट करती है और उसको मतलब उसकी मम्मी को एक राहत की सांस लेती है कि आलिया जिंदा है। तब उसको अपडेट देती है और कहती है कि सीरिया में मेरे पति ने और उनकी फैमिली में मेरे साथ पूरा आ, मतलब झूठ बता के वो यहाँ पे मुझे लेके आए और उनका आईसिस ज्वाइन करने का एक सपना है और एक अलग ही मतलब उनका टीम बन गया है, जो भी मुझे कहा गया वो सब गलत है। ये सब आंखों देखी जो सुनती है तो Avinash को ये सारी बातें आलिया की मम्मी बताती है। तब Avinash डिसाइड करता है कि Inayat ने जो जान दी है वो इसीलिए दी है कि Avinash को पता चल जाए मेरी बेटी गायब है और तुम किसी भी तरह उसको बस लेके आ जाओ। तो यहाँ पे मतलब स्टोरी फिर से फ्लैशबैक में चली जाती है पति और पत्नी के बीच। भाई जो ड्रिंक्स है Avinash सस्पेंड होने के बाद काफ़ी लेने लगते हैं और इस वजह से उनमें काफ़ी झगड़े होने लगते हैं, डिवोर्स तक बात पहुंच जाती है। और एक हादसे में गलती से मृणाल से उनके बेटे भाई एक्सीडेंट में मर जाते हैं और उससे वो उनका जो मतलब पूरा परिना परिवार तहस नहस हो जाता है। मृणाल पूरी डिप्रेशन में चली जाती है और इस वजह से वो प्रेजेंट टेंस में आपने देखा था ना हॉस्पिटल में, तो उसकी दिमागी जो हालत हो जाती है उस पर बहुत सारी चीज उपचार करने के लिए उसे एडमिट कर देते हैं Avinash. तो यहाँ पे भाई प्रेजेंट टेंस में सी आई ए भी भाई मतलब वो FREELANCER है Avinash, तो उनकी पहुंच ऊपर तक होती है तो वो उनको भी इन्वॉल्व कर लेते हैं। उनको बोलते हैं कि सीरिया से मैं आपको अपडेट करते रहूँगा, आप आलिया को बचाने के लिए मुझे मदद करो। मतलब यार इन द सेम टाइम अभी जो Avinash है उनके बारे में ISIS के लोगों को भी पता चल जाता है और वो मतलब आलिया के पति को कहते हैं कि भाई दाल में कुछ काला है, आलिया इसमें इन्वॉल्व है क्या? ये Avinash Kamath नाम का जो बंदा है ना वो सी मतलब कुछ ज़्यादा ही नज़र आ रहा है, कुछ तो हो रहा है, तो एक बार तुम पता कर लो कि आलिया इसमें शामिल तो नहीं। आलिया इधर छुप छुपा के बहुत सारी बातें करती है। Avinash उसे कहते हैं कि भाई तुम मतलब बहुत सारे वो लोग कोड्स डिसाइड करते हैं कब बातें की जाए, कैसे बातें की जाए, मैसेजेस किया तो भी तुरंत डिलीट किया जाए, छुप छुपा के आ, मतलब बुर्का पहन के कैसे तो भी वो उस जगह की कुछ कुछ फोटोज लेने की कोशिश करती रहती है और वो Avinash को जैसे भी उनका कोड्स डिसाइड होते हैं वैसे वो भेजती रहती है ताकि Avinash को उसकी जगह का एक्चुअल जगह का पता चल जाए। मीनवाइल उसकी जो फैमिली है ना भाई वो पूरा ISIS जैसे ट्रेन होने के लिए, उनको मदद करने के लिए, ज्वाइन करने के लिए उनकी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है। उसकी उसका जो पति है वो उसमें अच्छी पूरा इन्वॉल्व हो जाता है।
और यहाँ पे सीआईए मतलब अमीर, अमेरिका की जो भाई खुफिया जो एक मतलब टीम रहती है ना, वो भी इसमें शामिल होती है। उनको भी सीरिया से अपडेट्स होनी चाहिए रहती है तो वो अविनाश के साथ मिलके एक प्लान बनाते हैं। तो अविनाश में इसको लगता है कि भी आलिया को आप रिहा कर दो, मैं आपको बहुत सारी अपडेट्स देते रहूँगा और आपको वहाँ की मतलब बाखूबी फोटोज बाय फोटोज और बहुत जो भी चल रहा है वहाँ पे कांड जो भी चल रहे हैं ना, मैं आपको अपडेट देते रहूँगा। आप बस मुझे आलिया को वहाँ से निकालने के लिए मदद कर दो। और वो जब भी पॉसिबल होता है, रात में दो बजे, चार बजे छुप छुपा के आलिया अपने चाचू से मदद कर मांगती है कि मुझे आप बचा लो यहाँ से। अविनाश से बातें करती रहती है। यहाँ पे अविनाश अनुपम खेर को पूरा अपडेट करते हैं और ये सब चल रहा है, इसमें अनुपम खेर भी उनको बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। तो ये इंडिया में भी भाई इसकी हालत मतलब जो भी अविनाश कर रहे हैं उसकी थोड़ी थोड़ी बातें चलने लगती है। तो ये है अविनाश के एक हेल्पर होते हैं भाई इंडिया में, जो एक वीज़ा, हाँ जाली वीज़ा बनाने के लिए ये बहुत माहिर होते हैं। तो इनसे हेल्प करके अविनाश आलिया का एक वीज़ा भी बनवाते हैं और कहते हैं एक वैसी बंदी हुबेहूब आलिया जैसी ढूंढ के लेके आ जाओ और उसका भी वीज़ा बना दो। वो काम पे लग जाते हैं। और यहाँ पे अविनाश एक गुजराती जो डीलर्स रहते हैं ना, हाँ मिर्ची बेचने वाले या जैसे भी सीरिया में जो लोग एंटर करने के लिए वो कुछ ना कुछ जुगाड़ करने में जुड़ जाते हैं और इस बंदे से वो मिलते हैं। यहाँ पे आलिया की फैमिली आईसिस ज्वाइन करने में लिए पूरा ट्रेन हो जाती है। उनको बंदूकें चलाना, उनको बम कैसे चला बनाए, बम कैसे विस्फोट करे और ऐसी बहुत सारी चीज़ें सिखाई जाती है। एक दिन ऐसी आलिया उसकी पति के साथ, उनके सास ससुर के साथ वो आती है एक जगह पे और वहां पे वो देखती है उसके सास ससुर खुद अपने आप को बम में लिपेट के एक जगह पे जाते हैं और वहां पे वो खुद बलिदान देते हैं। वो देख के आलिया बहुत डर जाती है और उसको लगता है शायद अब मैं यहाँ पे रहूँ तो मेरी भी हालत ऐसी होगी। और उनके पति खुश होते हैं, वो कहते हैं कि अब हमें ये हमारा मिशन कंप्लीट करने से कोई नहीं रोक सकता। और वो बंदे वही अविनाश के पीछे लग जाते हैं। उनको लगता है इसमें सब कुछ ना कुछ चल रहा है। उनको थोड़ा सा वहाँ पे भनक लग जाती है कि आलिया शायद Avinash Kamath के साथ मिलके कुछ तो ज़रूर कर रही, इसलिए उसके पीछे भी वो लग जाते हैं। यहाँ पे आलिया मतलब मीठा मीठा बोल के उनके पति को कुछ ना पता चले इसलिए बहुत सारी आ, मतलब मीठा मीठा बोलते रहती है, उसको कन्विंस करती है, आ, मतलब उसको बिल्कुल शक ना हो ऐसी पूरी पूरी वो तैयारी कर लेती। लेकिन उसकी एक फ्रेंड होती भाई वहाँ पे जिसको थोड़ा सा शक हो जाता है, उसको लगता है शायद आलिया के पास दो फ़ोन से, एक उसका खुद का फ़ोन और उसका एक प्राइवेट वाला फ़ोन।
जहाँ से वो अविनाश सी बातें कर रही है। तो ये है भाई जो मतलब आलिया की हुबेहुब दिखने दिखने वाली जो दूसरी बंदी है, जिसका वीज़ा, जो वीज़ा का कमिश्नर, वो जो एजेंट रहता है ना, वो बनवाता है, इसका भी एक वीज़ा बनवाता है। और अविनाश कहता है कि इसको तुम दुबई भेज दो दो पासपोर्ट लेके, एक उसका खुद का पासपोर्ट और एक आलिया के, आलिया जैसा लेकिन फर्जी वाला पासपोर्ट। तो वैसे वहाँ पे अविनाश एक तैयारी करता है, यहाँ पे आलिया को रिहा करने के लिए अपना एक ढासू प्लान बनाता है। ये बंदी को लेकिन जब पता चलता है कि आलिया के पास दो फोन है तो वो कहती है मुझे भी तुम मदद करो, मुझे भी यहाँ से भागना है, ये लोग बहुत खतरनाक है, मुझे उनसे बहुत डर लग रहा है। आलिया भी डर जाती है, अब मैं क्या करूँ, इस लड़की से मैं कैसे बचूं। और यहाँ पे ये जो उसकी दिख सेम टू सेम दिखने वाली सोनिया भाई ये दुबई में एंट्री मारती है और अविनाश उससे कहता है कि अब कुछ दिन तुम यहीं पे रहो, आगे क्या करना है मैं तुम्हें बताता रहूंगा। भाई ये ये दुबई घूमती है इधर उधर। तो अमेरिकन जो भी टीम है, अमेरिकन टीम और Avinash Kamath सब मिलके एक मिशन वो बनाते हैं और एक प्लान बनाते हैं, एक बहुत ही ढासू प्लान बनाते हैं। लेकिन भाई मतलब सबसे अविनाश को तो एक ही चीज़ पता रहती है कि उनको आलिया को वहाँ से रिहा करना होता है, क्योंकि वो उनकी बेस्ट फ्रेंड Inayat की बेटी होती है, तो वो उनका फ़र्ज़ बनता है कि वो आलिया को वहाँ से जैसे तैसे करके पूरा खतरा मोल के भाई कैसे भी वो रिहा कर दे। तो उनके जो FREELANCER बाकी सारे बहुत ही जो ट्रेंड जो फ्रेंड्स होते हैं उनको सबको लेके वो अराउंड छः सात लोगों की वो टीम बनाते हैं और वो बहुत सारे जुगाड़ करके सीरिया में एंट्री मारते हैं। तो एंट्री के बाद भाई वो पूरा ऐसे सीरियन गेटअप करके पूरा वैसे टाइप के कपड़े पहन के और पूरा प्लानिंग करके एंट्री के समय वहां पे जो गार्ड्स होते हैं उनको शक हो जाता है कि भाई दाल में कुछ काला है, ये लोग सीरियन तो नहीं दिख रहे। तो वो बहुत ज़्यादा छुपाने की कोशिश करती लेकिन उनको पता चल जाता है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब मुठभेड़ हो जाती है और बंदूकें चलने लगती है तब। लेकिन ये FREELANCER की टीम भी बहुत ही ढासू टीम है भाई, वो जैसे तैसे करके सारे गार्ड्स को एक के बाद एक मार गिराती है। उनकी टीम भी बहुत ज़्यादा कमिटेड होती है। अविनाश को कहते हैं हम तुम्हें ज़रूर मदद करेंगे, आलिया को वहाँ से बाहर निकालेंगे। सब लोग उन गार्ड्स को छुपा छुप छुपा के रखते हैं और सीरिया में एंट्री मारते हैं। यहाँ पे आलिया एक तरकीब करती है, एक चाय में भाई वो नींद की गोली मिलाती है और उस जो बंदी है ना उसके पीछे जो पड़ी है वो कहती है कि मुझे भी यहाँ से लेके जाओ। उसकी नींद की जो मतलब मेडिसिन मिला के उसको पिला देती है। और ये देखो मतलब पूरा जैसे वीरान सा ये रेगिस्तान है, तो वहां पे गाड़ी लेके गार्ड्स को मार के छुप छुपा के बहुत ही एक डेंजरस मिशन फ्रीलांसर की टीम पूरी जो अविनाश की टीम है वो एंट्री मारती है सीरिया में। ये है आलिया का घर जहाँ से भाई मतलब अविनाश को आलिया को निकालना है। तो यहाँ पे अब वो आ जाते हैं, इसके पास वो आ जाते हैं और वो उनका एक कोड डिसाइड होता है कि जब भी यहाँ पे नमाज शुरू होगी तब सब लोग वहाँ पे नमाज पढ़ने जाएंगे, वही समय पे हम लोग आलिया के घर में एंट्री मारेंगे और आलिया को वहाँ से बाहर निकालेंगे। तो वो वहाँ पे छुप छुपा के आ, आ, मतलब वहाँ से दूर से देखने देखना शुरू कर देते हैं। बॉर्डर पे वो वहाँ पे देखते हैं कि कब नमाज का टाइम होगा और कब हम आलिया के घर जाएंगे और आलिया को वहाँ से छुड़ा के लेके आ जाएंगे। तो वो टाइम आ जाता है और सब मतलब बहुत वो पूरा मतलब यार वो पूरा प्लान बना के और वेपन्स लेके, बंदूकें लेके, गाड़ियां लेके सब पूरे छः सात लोगों की टीम वहां पे तैनात हो जाती है। अब वो राह देख रही होती कब नमाज का टाइम शुरू होगा और कब हम वहां से आलिया को निकालेंगे। वैसे टाइम आ जाता है, नमाज का टाइम शुरू हो जाता है। जहाँ पे आलिया रहती उस उस जगह के सारे जो लोग हैं वो नमाज पढ़ने चले जाते हैं और पूरा इलाका सुनसान हो जाता है। और नमाज पंद्रह बीस पच्चीस मिनट तक चलेगी, तब तक के टाइम में उनको आलिया को निकालने की पूरी कोशिश करनी है, कुछ ना गड़बड़ ना हो जाए, इसका पूरा वो तैयारी में वहां पे घुसते हैं। और और वो टाइम आ जाता है और वो छुप छुपा के आलिया के घर के बाहर आ जाते हैं और जैसे तैसे करके बंदूकें तान के पूरा अपने मतलब प्लानिंग करके आलिया जैसी एक लड़की को वहां से निकालते हैं। और जब वो रिटर्न करते तब फिर से भाई गार्ड्स उन पे शक करते हैं और वहां पे पूरा फिर से फाइटिंग शुरू हो जाती है, गन फायर हो जाती है और उसमें वो लड़की मर जाती है। भाई अविनाश को बहुत बुरा लगता है कि आलिया मर गई, लेकिन तब उसको पता चलता है कि आलिया के साथ जो वो बंदी थी ना वो भाग गई थी। आलिया को उसने मतलब बेहोश कर दिया था, उसकी जगह वो खुद आई थी और बुरके की वजह से अविनाश को पता ही नहीं चला। फिर से अविनाश आलिया को लेने आ जाते, छुप छुपा के वहां पे आते, तब भी उनके हस्बैंड वहां पे आते और वहां पे बंदूकें चलते, उनके पति मर जाते और जैसे तैसे करके अविनाश की टीम आलिया को वहां से छुड़ा के ले आती। तो अविनाश आलिया को बचाते हैं खतरों से मोल के, उनका जो फ्रीलांसर का टीम है ना भाई, बहुत ज़्यादा खतरों से मोल के वो ले आते हैं। और यहाँ पे वो दुबई लेने के बाद उनकी जो दूसरी दिखने वाली सेम दिखने वाली जो बंदी है ना उसको इंडिया भेज देते हैं और इसको उसने जो दूसरा वाला पासपोर्ट लेके आया ना वहाँ पे उस पासपोर्ट से वो अब पेरिस भेजने वाले हैं। तो ये दोस्ती ये Inayat और Avinash की जो दोस्ती ना भाई, इसी पे ये गाना बनाया, उसको भतीजी को जान पे खेल के वो बचाते हैं और Aliya को उस दलदल से, Syria से वो छुड़ा के ले आते हैं। तो यहाँ पे शुरू होता है हमारे सीज़न, ख़त्म होता है मतलब season 1। देखते हैं सीज़न 2 आएगा क्या। I will keep you posted, bye bye.
Oh my God, ये फ्रीलांसिंग का जो नया एक फंडा इंट्रोड्यूस किया है ना भाई Freelancer ने, मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। बहुत ही बेहतरीन suspense, thrilling and beautiful experience था। क्या स्टोरी थी। Aliya को मतलब एंड मोमेंट तक ऐसे लग रहा था ना बच जाएगी या मतलब यार ये बॉम्ब ब्लास्ट में बच नहीं पाएगी। जो दोस्ती यहाँ पे निभ-, निभाते हैं हमारे Freelancer, वो भी बहुत ही hats off to the friendship and the suspense and the thrill. तो ऐसे ही थ्रिलिंग, सस्पेंसफुल, एक्सट्रीमिस्ट जो भी स्टोरीज है ना भाई, उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि मेरे अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे और आप ऐसे हैपनिंग स्टोरी को मिस आउट नहीं करेंगे। And subscribe to my channel कभी यस कभी नो। टिल then बहुत सारे मूवीज देखिए एंड एंजॉय कीजिए। बाय बाय।